चलिए देखिए स्टूडेंट 2024 बोर्ड परीक्षा में कितना ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा, यानी कि अगर आप भी 2024 में इंटर या मैट्रिक का एग्जाम देने वाले हैं तो आपके एग्जाम में 60 या 100 ऑब्जेक्टिव, कितना ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा 2024 बोर्ड परीक्षा के लिए। तो चलिए आप लोग को दोस्तों पूरा डाउट क्लियर करेंगे, वीडियो को पूरा देखते हो तो हंड्रेड परसेंट कह सकते हो आप लोग श्योर हो जाओगे कि 2024 बोर्ड परीक्षा में कितना ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा। उससे पहले आप लोग को पैटर्न दो हज़ार इक्कीस जानना आती आवश्यक है, 2021 में कितना ऑब्जेक्टिव पूछा गया था। तो देखो 2021 को जानेंगे, फिर 2022 को जानेंगे, फिर 2023 को जानेंगे और निष्कर्ष 24 का निकलेगा और 24 में आप लोगों को पता चल जाएंगे 2024 में कितना ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना है, लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना डियर स्टूडेंट, और लास्ट तक बने रहना है कैसे आप लोग को 2024 में कितना परसेंट ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा। तो चलिए पहले देखिए 2021 का जानिए, कोरोना के वायरस के कारण 2021 का सिलेबस है। तो देखिए इंटर और मैट्रिक दोनों के लिए लागू हुआ bihar board 2021 में दोगुने विकल्प पूछ दिया। डियर स्टूडेंट bihar board था वो दोगुने विकल्प पूछा, देख सकते हो। सत्तर नंबर वाला जो प्रश्न होता है फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो, इसमें सत्तर ऑब्जेक्ट में पैंतीस का उत्तर देना था, जो कि दोगुने विकल्प कर दिए गए हैं। और यहाँ पर देखोगे सौ नंबर वाला जो होता है डियर स्टूडेंट, जैसे मैथ होता है, हिंदी होता है, इंग्लिश होता है, उसमें सौ ऑब्जेक्टिव कर दिए, पचास का उत्तर देना था। और जबकि मैट्रिक में देखो अस्सी नंबर वाला साइंस और सोशल साइंस होता है, उसमें अस्सी में चालीस का उत्तर देना था। और देखिए सब्जेक्टिव दोगुने पूछे गए थे। मान लीजिए दो नंबर या आप लोग को दोस्तों बोर्ड एग्जाम में बीस को या तीस को पूछा जाता है, तो उसमें मात्र आप लोग को आधा आधा जवाब देना था, ऐसा पैटर्न बतला दिया गया था, ठीक ना डियर स्टूडेंट। ये 2021 का सिलेबस था। आप देखिए 2022 में क्या हुआ, तो सेम 2022 में वही हुआ जो 2021 में हुआ, क्योंकि दोस्तों कोरोना 2022 में भी आया, तो कोरोना के कारण 2022 का सिलेबस देखोगे तो उसी प्रकार का जिस प्रकार 2021 में रहा। सत्तर नंबर वाला में दोस्तों सत्तर नंबर वाला क्या हुआ कि सत्तर ऑब्जेक्टिव पूछेंगे, पैंतीस का जवाब देना था, और इसमें सब्जेक्टिव भी दोगुने दोस्तों सब कुछ पूछेंगे, जवाब आधा परसेंट यानी कि पचास परसेंट का ही देना था, ठीक ना डियर स्टूडेंट। यानी कि आपका बोर्ड एग्जाम बाईस और इक्कीस का जो पैटर्न रहा सेम रहा, क्योंकि दोनों बार कोरोना आया। लेकिन आप लोग जानते हो कि 2023 में कोरोना आया ही नहीं, तो क्या हुआ पैटर्न, तो देखिए आपके समक्ष। देखिए 2023 में कोरोना नहीं आने के कारण देखिए सिलेबस कैसा रहा bihar board का। तो देखिए 2023 का सिलेबस इंटर और मैट्रिक दोनों छात्रों के लिए, कोरोना नहीं आया फिर भी bihar board 2023 एग्जाम में दोगुने विकल्प पूछे गए। क्या आप इसका रीजन जानते हो डियर स्टूडेंट क्यों पूछा गया? चलिए आप लोग को लास्ट में बता देंगे। और 2024 में क्या साठ या सौ ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा पूरा आप लोग को डिटेल्स बतला देंगे।
तो देखो 2023 में यानी कि हाल फ़िलहाल में जो एग्ज़ाम आप लोग का हुआ 2023 का डियर इसमें क्या हुआ? इसमें सत्तर ऑब्जेक्टिव जो सत्तर नंबर का एग्ज़ाम होता है, जैसे कि फिजिक्स होता है, केमिस्ट्री होता है और दोस्तों बायो होता है, ये तीनों में दोस्तों सत्तर नंबर का एग्ज़ाम होता है। तो सत्तर नंबर में क्या हुआ कि सत्तरों का सत्तर ऑब्जेक्टिव पूछा गया, जिसमें से पैंतीस का जवाब देना था। या खंड आ में दोस्तों आप लोग को पैंतीस नंबर दोस्तों फिक्स हो गया सत्तर नंबर में, यानी कि सत्तर में पैंतीस का जवाब दो, आधा परसेंट का जवाब देना है। मैथ में भी ऐसा हुआ, हिंदी, इंग्लिश सब सौ नंबर वाले में सौ को ऑब्जेक्टिव पूछा गया, पचास का उत्तर देना था। और वहीं दोस्तों मैट्रिक के बात करें तो साइंस, सोशल साइंस में अस्सी और जवाब देना था चालीस। अब कहोगे सब्जेक्टिव इसमें भी दुगना पूछा गया, हाँ जी हाँ, इसमें भी दोगुने पूछे गए, जवाब देना था आधे का। अब देखिए यहाँ से निष्कर्ष निकला 2023 बोर्ड एग्जाम को देख करके कि दोस्तों bihar board यानी bihar board हमेशा के लिए बोर्ड एग्जाम के लिए दोगुने विकल्प कर दिए हैं। ये आप लोगों को क्वेश्चन मार्क पैदा कर रहा है। देखिए इसमें सिर्फ अपने आधे प्रश्न का जवाब देना होगा, यानी bihar board इंटर मैट्रिक के पैटर्न ने दोस्तों बना दिया दोगुने करने का, यानी कि बोल दिया bihar board हम लोग हमेशा दोगुने विकल्प से के साथ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसकी पूरी जानकारी गूगल पर सर्च करें, EducationLecture डॉट कॉम आप लोग सर्च कीजिएगा, इसका फुल डिटेल्स आप लोग को वहां पर मिलेगा। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, bihar board ने वहां पर खुलेआम बतला दिया 2024 में कितना पूछेंगे। तो चलिए और भी आप लोग को डिटेल्स बतला देते हैं। देखिए आपका सवाल है कि 2024 में क्या दोगुने विकल्प पूछे जाएंगे या होंगे या नहीं, यानी कि क्वेश्चन अपने आप में कर रहा है, क्या क्वेश्चन वाकई में दोस्तों 2024 में दोगुने विकल्प के साथ पूछा जाएगा, क्या 2023 का पैटर्न 2024 में लागू किया जाएगा, ये आपके मन में गूंज रहा होगा। तो चलिए आप लोग इसका जवाब देते हैं। तो देखिए 2024 इंटर मैट्रिक का पैटर्न ऐसा रहेगा, तो कैसा रहेगा, तो 2024 का pattern inter matric bihar board 2024 में होंगे दोगुने विकल्प। कहोगे कैसे सर जी, तो देखिए आप लोग को लगातार दिखलाएं, इक्कीस का दिखलाएं, बाईस का दिखलाएं, तेईस का दिखलाएं, इसकी संपूर्ण जानकारी आप लोग यहां से जान सकते हो। गूगल पर आप लोग को सर्च करना है EducationLecture डॉट कॉम, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जाकर के आप लोग को खाली टाइप करके सर्च करना है, वहां से आप लोग को मिल जाएगा। तो देखिए 2024 का पैटर्न कुछ इस प्रकार से रहने वाले हैं। सत्तर नंबर में कौन कौन विषय आता है, तो फिजिक्स होते हैं, केमिस्ट्री होते हैं और बायो होते हैं साइंस वालों के लिए। अब आर्ट्स में भी कुछ सब्जेक्ट होते होंगे जो सत्तर नंबर का होता होगा, जैसे आप लोगों को कई सब्जेक्ट होंगे जो सत्तर नंबर के पूछे जाएंगे। इसमें सत्तर में पैंतीस का जवाब देना होता है, जो कि आप सभी विद्यार्थियों को पता है। अब सौ नंबर में क्या किया आता है, तो देखो दसवां यानी कि टेन मैट्रिक और इंटर में मैथ आता है, हिंदी इंग्लिश इंटर मैट्रिक आता है, जो कि सौ नंबर का होता है, जिसमें सौ ऑब्जेक्टिव पूछे जाते हैं, पचास का उत्तर दे, देना होता है। और जबकि देखो अस्सी नंबर वाला मैट्रिक के लिए हो गया social science and science S S T, ठीक ना डियर कहोगे सब्जेक्टिव का नहीं बतला। देखो सब्जेक्टिव मेरा कहने का मतलब है कि अगर लाऊंगे दोस्तों मान लीजिए आप लोग का दोस्तों छः को पूछा जाता है तो तीन का उत्तर देना होता है। और जी मान लीजिए डियर स्टूडेंट आपका एग्जाम में तीस नंबर दो नंबर ये रहता है तो पंद्रह का उत्तर देना होता है इस प्रकार से। तो यहाँ से जवाब आधे का देना होता है। यहाँ से मुझे उम्मीद है कि आप लोग को हंड्रेड परसेंट पता चल गया कि 2024 में आखिरकार कितना ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा, ये 25 के लिए लागू होगा कि नहीं, ये पूरी जानकारी आप लोग गूगल पर जाकर के सर्च कर। तो चलिए आप लोग को बतला भी देते हैं कैसे आप लोग सर्च कर सकते हो। अब आपके मन में दोस्तों सवाल उठेगा 2024 की तैयारी कैसे करें, तो सबसे पहले आप लोग को चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि इस चैनल पर आप लोग को कराई जाती है। साथ में ऑल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट कर लेना है और आप लोग को बेहतरीन तरीके से पीडीएफ के लिए इस नंबर पर आप लोग को कांटेक्ट करना है nine one four two five two nine one three four. इस नंबर पर आप लोग को कांटेक्ट करना है। डियर स्टूडेंट आपको संपूर्ण तैयारी कराई जाएगी और सही विद्यार्थी लाइक सब्सक्राइब दोस्तों के पास शेयर करना, क्योंकि सही विद्यार्थियों के मन में चल रहा होगा कि आखिरकार 2024 में कितने ऑब्जेक्टिव bihar board कितना ऑब्जेक्टिव दोस्तों सेलेक्ट करेगा। तो याद रखना 2024 में भी आप लोग को 100% ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा, जिसमें 50% का जवाब देना होगा। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो देख करके आप लोग अच्छी तरह से दोस्तों सेटिस्फाइड ही होंगे। अगर हुए तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना, दोस्तों के पास शेयर कीजिए। चलिए इसका और भी दोस्तों जानकारी कहाँ से प्राप्त करते हैं, चलिए आप लोग को बतलाते हैं। देखिए डियर स्टूडेंट इसका पूरा सिलेबस आप लोगों को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को गूगल पर चले आना है और यहाँ से Vidyakul education dot com search करना है। सभी विद्यार्थी स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका पूरा सिलेबस डाउनलोड करने के लिए। तो यहाँ से इस प्रकार सर्च करके गूगल पर सर्च कर देना, लिख करके यहाँ से क्लिक करोगे डियर स्टूडेंट इस प्रकार से वेबसाइट ओपन हो जाएगा। इस वेबसाइट पर आप लोग को क्लिक कर देना है। जो कि क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से ओपन हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों। तो सभी विद्यार्थी आना, यहाँ पर एक थंबनेल दिखेगा, एक क्लिक में यहाँ से करेंगे पूरा सिलेबस डाउनलोड। तो आकर के डाउनलोड करना मेरे प्यारे साथियों, उम्मीद है कि आप लोग डाउनलोड कर लेंगे। यहाँ से पूरा सिलेबस किस चैप्टर से कितना ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाता है पूरा का पूरा आकर के जान लीजिए मेरे प्यारे साथियों, क्योंकि mathematics physics chemistry math Hindi English art science commerce सभी विद्यार्थी आकर के यहाँ से सिलेबस को डाउनलोड कर सकते हैं। गूगल पर क्या सर्च करना है तो एक बार और देख लीजिए, गूगल पर सर्च करना है विद्याकुल एजुकेशन डॉट कॉम, यहीं आप लोग सर्च कीजिए और आकर के डाउनलोड कर लीजिए।